भाई एक मेहनत आप भी कर दो, लाइक ज़रूर कर दो और इस वीडियो को शेयर करो। Thank you very much. Hindustan में पहला एक वीडियो आज आप देखने वाले हैं जहां हम आपको जायरो सेंसर्स, एक्सेलरेशन सेंसर्स बता रहे हैं, और वो भी ए एक सैमसंग के ए फिफ्टी के बोर्ड में, और उसको कंपेयर करेंगे एक चाइना के बोर्ड के साथ, मैं नोट फोर के बोर्ड के साथ। आप इसको ढूंढ पाओगे क्योंकि मैं इसमें बताऊंगा कि इसमें कहाँ वोल्टेज आ रहे हैं, कहाँ इनपुट वोल्टेज आ रहे हैं, कहाँ से आउटपुट निकल रहा है, कौन सी लाइन ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है, कौन सी लाइन से कमांड आ रही है, किस लाइन पे फ्रिक्वेंसी बन रही है, कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ हो रहा है, या तो सीपीयू कब उस पर काम कर रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो में देख रहे हो। पाँच नंबर कनेक्टेड हैं आपके सात नंबर के साथ में, और इसको जो वोल्टेज आ रहे हैं ये एक एलडीओ सेंसर से आ रहे हैं, और जो कि एक ईएन उठा रहा है सीपीयू से, और एक एलडीओ सेंसर्स लगे हुए हैं। तो यहाँ पर लेगा, ये देखिए, ये एक छोटा सा एलडीओ सेंसर्स लगा हुआ है जो कि ईएन उठाएगा। यहाँ पर इन्होंने एक और प्लग रजिस्टर के साथ में 1.8 वोल्टेज के साथ लिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो रजिस्टर लगे हुए हैं और ये 1.8 वोल्टेज की सप्लाई दे रहे हैं। ये आ रहा है मेन पावर से।
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकाल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये।
जी।
तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत करता हूं आपका और एशिया टेलीकॉम के इस लर्निंग चैनल पे है, जहां पे आपको मोबाइल रिपेयरिंग के बहुत से टिप्स, ट्रिक और आपको हमारे स्टूडेंट के रिव्यू, उनके प्रैक्टिकल के वीडियो। अभी आपने देखा होगा कि इससे पहले हमने वीडियो डाला है डुअल डे करके, जिसमें आपने शायद ही देखा होगा कि इंडिया के ऑलमोस्ट, मैं तो देखो बाहर की बात करता नहीं हूँ, इंडिया के अंदर आपने देखा होगा कि कोई ऐसा हो कि सबसे एक साथ डुअल डेकर करवा दे, क्लीन करवा दे, लगवा दे, ऐसा नहीं है सर। बोर्ड भी हम देते हैं। आइए हमारे यहाँ सीखिए। और आज क्या सीखेंगे, खैर ये आपको लग रही होगी प्रमोशन की ऐड, बट ऐसा नहीं है। आज मैं आपको बहुत कुछ देने वाला हूँ। मैं इसलिए कहता हूँ कि हमें जितना हो सकता है, जो अभी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, जो मुझे अभी सोच रहे हैं कि सर्च करके देख लेंगे, भाई मेरे सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अभी जो मैं देने वाला हूँ ना गजब का है। आज मैं हम लोग बताने वाला हूँ सेंसर के बारे में। दोस्तों सेंसर्स क्या है, जैसे कितने सेंसर्स आते हैं, जायरो सेंसर, एस्केलेशन या मैग्नेटिक, बहुत सारे सेंसर्स हैं, आरजीबी सेंसर्स, आपके proximity sensor, light ambient sensors और भी तमाम सेंसर्स हैं, पेडोमीटर, बैरोमीटर, और आपने देखा फिंगरप्रिंट सेंसर्स, तो सब सेंसर्स ही हैं जिनसे मोबाइल फ़ोन चल रहा है। जितने ज़्यादा ग्रिप सेंसर्स, जितने ज़्यादा हॉल सेंसर्स, जितने ज़्यादा सेंसर्स होंगे, अगर आप सही तरीके से कीवर्ड यूज़ करें ना यूट्यूब में कि हॉल सेंसर्स, आज मैं दो सेंसर्स क्लियर करने वाला हूँ, जायरो एक्सेलरेशन ना। ये वीडियो देखने से पहले अभी बंद कर दो, मैं तो बोलता हूँ यूट्यूब पे जाओ, लिखो हॉल सेंसर डायग्राम या लिखो जायरो सेंसर डायग्राम, और अगर आपको मिल जाए डायग्राम तो मुझे इस वीडियो को डिसलाइक कर दो, नीचे जो लिखना है वो लिख के चले जाओ और इस वीडियो को कभी मत देखो। हिंदुस्तान में पहला एक वीडियो आज आप देखने वाले हैं जहां हम आपको जायरो सेंसर्स, एक्सेलरेशन सेंसर्स बता रहे हैं, और वो भी ए एक सैमसंग के ए फिफ्टी के बोर्ड में, और उसको कंपेयर करेंगे एक चाइना के बोर्ड के साथ, मैं नोट फोर के बोर्ड के साथ। तो मैं इसमें यहाँ पे आईसी के प्लस के साथ बताऊंगा, और क्योंकि सेंसर्स में दोस्तों ऐसा कुछ फॉल्ट मार्केट से आता नहीं है, नहीं तो फॉल्ट मैं प्रैक्टिकली भी बताता, बट ये देखने के बाद ना अगर कोई फ़ोन आता भी है, अगर आप सेंसर में काम कर रहे हो तो आप उसको बहुत ईजिली तरीके से इसको आप चेक कर पाओगे, आप इसको ढूंढ पाओगे, क्योंकि मैं इसमें बताऊंगा कि इसमें कहाँ वोल्टेज आ रहे हैं, कहाँ इनपुट वोल्टेज आ रहे हैं, कहाँ से आउटपुट निकल रहा है, कौन सी लाइन ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है, कौन सी लाइन से कमांड आ रही है, किस लाइन पे फ्रिक्वेंसी बन रही है, कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ हो रहा है, या तो सीपीयू कब उस पर काम कर रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो तैयार हो जाओ, पेन ले लो, हाथ में कॉपी ले लो और चालू कर दो अपने सीखने का मीटर, देखते हैं कितना हाइक जाता है। सो, दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं जायरो सेंसर की, क्योंकि जायरो सेंसर इसको बोलते हैं gyro plus G. So basically इसको मैं बोलूंगा जायरो प्लस एसीसी, मतलब एक्सेलरेशन सेंसर। सबसे पहले मैं आपको बात करता हूं, आप साइड में एक छोटा सा वीडियो भी देख रहे हो, जायरो सेंसर्स क्या होते हैं, जैसे एक्सेलरेशन सेंसर्स क्या होते हैं। आपने अपने फ़ोन को पोर्ट्रेट से आप लैंडस्केप करते हो ना, जब आप वीडियो को घुमा कर देखते हो पूरे आप लैंडस्केप में, तो तब हमारे एक्सेलरेशन सेंसर्स काम करता है। और जायरो सेंसर्स क्या होते हैं कि जब हम गेमिंग खेलते हैं, गेमिंग के टाइम पे हम कार को मूव करते हैं, हम पिक्चर्स यूज़ करते हैं, पैरानॉमिक पिक्चर्स यूज़ कर रहे हैं, या या हम किसी भी तरह तरह का अगर हम जीपीएस यूज़ कर रहे हैं, हम अपने चीज़ों को मूव कर रहे हैं राइट टू लेफ्ट एसएस में। आपने देखा ना टच में एसएस बने होते हैं, S Y S minus Y. So इस एसएस के थ्रू अगर हम इसको मूविंग करेंगे तो ये सेंसर्स वर्क करते हैं। बेसिकली जो सेंसर्स के आपने वीडियो देखे होंगे मार्केट में, तो बहुत सारे वीडियो आपको ये बता रहे हैं कि क्या काम करते हैं, पर मैं आपको टेक्निकली वो बताऊंगा जो टेक्नीशियन काम करेगा। भाई हमारे यहाँ आना है तो इतने लेवल पे सीखना पड़ेगा। हमारे यहाँ जो अभी आ, बच्चे बैठे होंगे वो इतने लेवल पे सीख रहे होंगे, कहते हैं ना एंडलेस। सो आइए देखते हैं कि आईसियाँ पर क्या सप्लाई है। तो दोस्तों जायरो और एस्केलेशन सेंसर की बात करें तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ प्रोटोकॉल की।
सो, अगर मैं
तो इसके अंदर क्या प्रोटोकॉल यूज़ किया गया है, तो इसके अंदर जो प्रोटोकॉल यूज़ किया गया है वो यूज़ किया गया S P I, serial peripheral interface, जो कि मीसो मौसी के साथ में आता है, सी एस एन क्लॉक। सो अगर हम आईसी की बात करेंगे तो ये एनालॉग के फॉर्म में होगी और इसमें एक दो तीन चार इधर, एक दो तीन इधर, एक दो तीन चार इधर और एक दो तीन। अगर हम आईसी की नंबरिंग की बात करें तो एंटी क्लॉकवाइज लेते हैं इसको, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह। तो ये आईसी है और ये आईसी है हमारी जिसको हम बोलते हैं Gyro प्लस एक्सेलरेशंस आईसी। अब सबसे पहले इस आईसी के अगर हम नंबरिंग की बात करें तो एक नंबर वन पे। और दोस्तों ये जो सर्किट है ये सबसे पहले मैं आपको समझा रहा हूँ सैमसंग का एक मॉडल यूज़ कर लेता हूँ, जैसे ए सीरीज़ में ए फिफ्टी, ए फिफ्टी वन या कोई सा भी मॉडल, एम थर्टी, जे सीरीज़, सब में एक ही सर्किट देखने को मिलेगा। इसके सर्किट में चेंज नहीं किया गया है। अगर मैं बात करूँ तो पहले नंबर पे दोस्तों आपको मीसो की सप्लाई देखने को मिलेगी, जो कि आपको सर्किट नंबर वन पे आएगी। मीसो मतलब आपकी मास्टर इनपुट स्लेव आउटपुट। तो ये सप्लाई कनेक्टेड होती है सीपीयू से। दूसरे नंबर और तीसरा नंबर इसका आपको ग्राउंड देखने को मिलेगा। चौथे नंबर की सप्लाई में यहाँ पे आपको इंटरप्टेड की सप्लाई देखने को मिलेगी एक्सेलरेशन की, जो कि सीपीयू से कनेक्टेड होगी 1.8 वोल्टेज के साथ में। अगर मैं पांचवें नंबर की बात करूं तो दोस्तों पांचवें नंबर पे वीडीडी आपको एक इनपुट वोल्टेज मिलेगा यहाँ पर, जो कि 1.8 वोल्टेज है। क्योंकि ये सैमसंग में है, अभी एक कंपेयर करेंगे चाइना के साथ तो वहाँ पे थोड़ा सर्किट सेम ही है, चौदह लैग उसमें भी है, पर थोड़ा सर्किट चेंज हुआ है। तो यहाँ पर जो 1.8 वोल्टेज है, 1.8 जो, जो वोल्टेज है ये पाँच नंबर कनेक्टेड हैं आपके सात नंबर के साथ में, और इसको जो वोल्टेज आ रहे हैं ये एक एलडीओ सेंसर से आ रहे हैं, और जो कि एक ईएन उठा रहा है सीपीयू से, और एक एलडीओ सेंसर्स लगे हुए हैं, तो यहाँ पर आपको 1.8 वोल्टेज आ रहे हैं। सो बेसिकली 6 और 7 को यहाँ पर इन्होंने किया है ग्राउंड। नौ नंबर सेम इंटरप्टेड की सप्लाई, क्योंकि ये दो काम कर रही है, जैसे बताया Gyro प्लस एक्सेलरेशन, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट करने का काम, तो ये इंटरप्टेड कर रही है Gyro को, और ये जो सप्लाई है ये सीपीयू से आएगी। और यहाँ पर हम बात करेंगे 10 और 11 आपका यहाँ पर हो गया है एनसी, और क्योंकि मीसो की सप्लाई है, हमने मीसो बनाया, अब हम यहाँ पे बनाएंगे सीएस। ये चिप सिलेक्टेड है, ये प्रोटोकॉल के तहत आता है। और अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों तो मैं इसको टीवी पे भी दिखाना चाहूँगा, मैं ऑन कर लेता हूँ। अगर मैं बात करूँ सीएस के बाद में जो सप्लाई आपकी बनती है वो बनती है आपकी यहाँ पर क्लॉक, और अगर यहाँ पे सप्लाई की बात करें यहाँ पे बनती है आपकी मौसी। मौसी मतलब आपकी Master output slave input. So ये जो सप्लाई आप देख रहे हैं ये एक जायरो एक्सेलरेशन आईसी का सप्लाई है, जहाँ पे आप देखेंगे कि एक नंबर पे मीसो का सप्लाई है जो सीपीयू से कनेक्टेड है, और दो नंबर तीन नंबर आपकी ग्राउंडेड है, चार नंबर पे आपका ये भी सीपीयू से कनेक्टेड है, ये भी सीपीयू से कनेक्टेड है, इंटरप्टेड की सप्लाई यहाँ पे एक इनपुट वोल्टेज है और ये 1.8 वोल्टेज जो कि कनेक्टेड है आठ नंबर के साथ में सीपीयू के साथ इंटरप्टेड की एक सप्लाई जायरो, ताकि जो जायरो को इंटरप्टेड करे। और आपको पता होना चाहिए इंटरप्रेट करना क्या होता है, नहीं पता है मैं ये कहता हूँ बेसिक फंडामेंटल आना चाहिए जो क्लास में बैठकर आप बहुत अच्छे से सीखेंगे जब आप मेरे सामने होंगे, क्योंकि दोस्तों ऑनलाइन में तो बहुत से लोग ने अपना पैसा ही बर्बाद किया है। हाँ इतना है कि कितना नॉलेज दे सकते हैं। आप आएंगे डुअल डेकर से, बोलते हैं ना कंपोनेंट, एक रजिस्टर्ड से लेकर या एक सिंपल पावर आईसी से लेकर ब्लैक पेस्टेड से लेकर डुअल डेकर तक का सफर होगा आपका। एनसी मतलब नॉट कनेक्टेड होती है जो कहीं नहीं जाती है, और ये चिप सिलेक्टेड है कि आपका जो मास्टर है कि अपने एड्रेस भेजने के टाइम पे कौन से चिप को सिलेक्ट कर रहा है, और ये क्लॉक की सप्लाई ऑब्वियस है और मौसी। अगर मैं यहाँ पे आपको बात करूँ, ये यहाँ दिखाइए, तो यहाँ पर जो मेरा आईसी होगा वो आईसी मेरा यहाँ पर ये लगा है जायरो एस्केलेशन आईसी। और जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे पाँच, ये आपके पहले नंबर की मीसो, ये दो ग्राउंड, ये इंटरप्टेड आपकी, यहाँ पे ये देखिए वीडीडी और ये आठ नंबर के साथ कनेक्टेड होगा। दोस्तों मैं यहाँ पे जो बात कर रहा हूँ 1.8 वोल्टेज की सप्लाई ये एलडीओ सेंसर आईसी से आएगी, जो कि आपको यहाँ देखने को मिलेगा। ये देखिए ये एक छोटा सा एलडीओ सेंसर लगा हुआ है जो कि ईएन उठाएगा सीपीयू से। बेसिकली देखो इनको है ना सीपीयू से ही जोड़ना था, पर इन्होंने डायरेक्टली ना जोड़ के एक एलडीओ सेंसर से जोड़ा हुआ है। ये इनपुट सप्लाई है, आप चाहें तो इनको बाईपास कर सकते हैं, पर मैं बाईपास करने के लिए कभी नहीं बोलूँगा, क्योंकि बाईपास करने से दोस्तों काम आपका वैसा नहीं होगा जैसा कंपनी ने दिया है। बस ये है टाइमिंग चेंज हो जाएगी, क्योंकि बाईपास आप किस वोल्टेज के सेक्शन से कर रहे हैं उस सेक्शन के हिसाब से काम चलेगा, बट ऐसा सेंसर्स में नहीं होना चाहिए। तो इसको कभी भी चेक करना है तो हमेशा इसमें चेक कीजिए। तो बेसिकली यहाँ पे आपके ये इनपुट वोल्टेज आना चाहिए। अब दोस्तों अगर इसी को हम चाइना मोबाइल से कंपेयर करें, अब देखिए यहीं पर अगर मैं बात करता हूँ नोट फोर की, एक चाइना मॉडल की, जैसे क्वालकॉम का लेते हैं, तो यहाँ पर जो जायरो सेंसर आईसी, जो जायरो आपकी सेंसर आईसी है और जो एस्केलेशन सेंसर आईसी है, देखिए चौदह बॉल का सेम आईसी यहाँ पर लगा हुआ है। अब इस आईसी को उस आईसी में बदल नहीं सकते हैं, उस आईसी और दोनों आईसी को आपको अलग है, क्योंकि इस आईसी पर ना वोल्टेज की सप्लाई अलग है। कैसे, अब देखिए इस आईसी में भी आपको एक नंबर पे मीसो, दो नंबर पे ग्राउंड, तीन नंबर पे इंटरप्रेट, पर पाँच नंबर पे इनपुट की सप्लाई आपने होपली ये बना लिया होगा। और पाँच नंबर पे यहाँ इन्होंने क्या किया है कि ये एक ले लेते हैं नोट फोर की सप्लाई।
यहाँ पे इन्होंने एक वीडीडी जो दिया है, ये दिया है वी रैग, मतलब ये वोल्टेज रेगुलेटर की सप्लाई है, जहाँ पे इन्होंने 1.8 वोल्टेज दे दिया है एक कैपेसिटर के थ्रू। और यहाँ पर इन्होंने एक वी रैग मतलब वोल्टेज रेगुलेटर की सप्लाई, जो कि इसमें एल टेन और इसमें सपोज एल एट या एल नाइन की सप्लाई से दिया है, एल फाइव, ये देखना पड़ेगा डायग्राम में। तो ये जो सप्लाई से दिया है, ये दिया है मेन पावर से, जो कि एक एल डी ओ एक सेक्शन से आता है। और यहाँ पर इन्होंने जो सप्लाई दिया है 2.8 वीडीडी, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ वोल्टेज चेंज है कि यहाँ पे 1.8 और यहाँ पे वीडीडी 2.8, और दोनों ही अलग हैं, दोनों ही आपस में बीप नहीं बजाएंगे। सो बस बाकी सारी चीज़ें एक जैसी हैं। सीपीयू इंटरप्टेड Gyro की सप्लाई यहाँ पर, दो एनसी यहाँ पर, एक सीएस के साथ, एक क्लॉक, और क्लॉक के साथ जो मौसी मास्टर आउटपुट स्लेव इनपुट आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये सप्लाई होपली आपको समझ में आई हो। सर्किट के साथ में मैंने थोड़ा डिटेलिंग करने की कोशिश की है और कुछ फोटोज़ भी दिखा रहा हूँ साथ में। आई होप कि आपने समझ रहे होंगे। और आपको लगता है कि आप बेहतर समझना है, आपको लगता है कि इसमें प्रैक्टिकल भी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, इसमें कुछ प्रैक्टिकल लाएंगे आपके लिए। और आपको लगता है कि सर मुझे तो ना बिल्कुल बेसिक से बता दो कर सब कुछ और मज़ा आ रहा है समझ, समझने में, तो सर क्लास आ जाओ ना, तो एक कॉल कर लो ना, <laughs> बात कर लो, अगले महीने आ जाओ और आके क्यों नहीं मुझे अपने ज़िंदगी के तीस दिन दे दो, और हर तीस दिन का बारह घंटा लूँगा सिर्फ आपका। और सच बता रहा हूँ, कमर सीधी कर दूंगा, लाइफ में डिसिप्लिन ला दूंगा और इतना सब कुछ चेंज कर दूंगा। वो जो हमारा स्लोगन है ना, लाइफ कैन चेंज, आपकी लाइफ बदल जाएगी। और फेसबुक में जाइए, डेली लाइव देखिए, ये करना ज़रूरी है क्योंकि लाइफ आपकी चेंज होगी। और जो काम दे रहे हो ना यार, बंद करो यार, अब देना बंद करो, कब तक दोगे? अब काम दूसरों से लेना चालू करो। सो, कैसा लगा ये वीडियो बताएगा जरूर। और हाँ, इसके साथ मैंने बोला था एक Magnetic Sensor बताऊंगा, तो जल्दी से एक Magnetic Sensor बता, बना देते हैं। इसको जूम करूंगा, ये Magnetic Sensor आईसी लगी हुई है आपकी। Magnetic Sensor आईसी क्या काम करती है, जब आप कंपास यूज़ करते हैं तो उस तरह जो डायरेक्शन शो होते हैं आपको कंपास में कि नॉर्थ किधर है, वेस्ट ईस्ट किधर है, तो ये मैग्नेटिक सेंसर्स आपकी यहाँ पर काम करती है। ये बॉल आईसी है, आप देख सकते हैं एक बॉल आईसी है और इसमें फोर पैड होंगे आपके। अगर हम इसको डिज़ाइन करें तो ये इसका डिज़ाइन है। तो इसमें ए वन आपका ग्राउंड होता है, ए टू में आपकी, इसमें आपको बता देता हूँ प्रोटोकॉल जो यूज़ कर रहा हूँ मैं, इसके अंदर आपका आई टू सी, जिसको हम बोलते हैं आई टू सी प्रोटोकॉल की सप्लाई इसमें आ रही है। सो ये हमारा S D S C L one point eight voltage के साथ वन पॉइंट एट जो रजिस्टर डाला है, ये इन्होंने वन पॉइंट एट वोल्टेज के साथ में एक पुल अप रजिस्टर लिया हुआ है। ये एस सी एल की सप्लाई, यहाँ पर इन्होंने एक और पुल अप रजिस्टर के साथ में वन पॉइंट एट वोल्टेज के साथ लिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो रजिस्टर लगे हुए हैं।
और ये 1.8 वोल्टेज की सप्लाई दे रहे हैं। ये आ रहा है मेन पावर से वी रेगुलेटर सप्लाई, जो कि हमारा जिसको हम वी रैक बोल सकते हैं, वी डी डी आप बोल सकते हैं। बेसिकली वी डी डी हम आई सी के अंदर बोलते हैं, बट ठीक है। तो ये वी रैक की सप्लाई और ये आ रही है S D A. So S D A serial data होता है जो कि कमांड डाटा आता है और जा, जाता भी है। ये क्लॉक आएगा और ये सप्लाई आपकी वी डी डी की सप्लाई है। यहाँ पर 1.8 एक इसको इनेबल इनपुट वोल्टेज मिल रहे हैं। सिंपल सी बात है। ये भी वी आर ई जी की सप्लाई जो कि एक मेन पावर से आ रही है। अब देखें कुछ नहीं है इस आईसी में, कहने को हलवा कि मैग्नेटिक सेंसर, इतने सेंसर्स हैं भाई, क्या सर्किट है, कहाँ आईसी है। अरे प्रॉपर वे में समझो ना, एक प्रॉपर ढंग से। आप देखो ना, ये Magnetic Sensor आईसी, यहाँ पे कुछ नहीं होगा दोस्तों। वाटर डैमेज के टाइम पे है ना गेम बिगड़ जाएगा कि वीडीडी की लाइन शॉर्ट हो जाएगी। आप अगर इस रजिस्टर को हटा दें तो ये एस सी एल या एच डी ए लाइन काम नहीं करेगी, सेंसर वर्क नहीं करेगा आपका। सिंपल सी बात है। आपने सबसे पहले इसकी लाइन पर चेक कर लेना है कि इसके आसपास के ये दो जो रजिस्टर दिखाई दे रहे हैं, इन रजिस्टर पर 1.8 वोल्टेज ऑन होने के टाइम पे सेंसर ऑन कर लेना, एक्टिव हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। एक आपके कैपेसिटर पे 1.8 वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, और एक लाइन ग्राउंड चाहिए इनको। कुछ नहीं है इस आईसी में भाई, इस आईसी को चेंज करना, आईसी को निकाल के अंदर ग्राउंड, यहाँ पे 1.8। और अगर आप डीएसओ से चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर डाटा इस तरह का मिलेगा और यहाँ पर आपको डाटा कुछ इस तरह का मिलेगा। तो ये जो फ्रिक्वेंसी का डाटा है, ये फ्रिक्वेंसी का डाटा आप चेक करेंगे डीएसओ के साथ में। हालांकि इतना करने की ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी क्योंकि कस्टमर कभी भी नहीं आएगा ऐसे में। बट हाँ, सॉर्टिंग के टाइम पे आईसी चेंज करनी हुई, पैड लाइन का कुछ सीन हुआ, माइक्रो जंपिंग कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। वीडियो को क्या देखकर लाइक ज़रूर कर देना। कैसा लगा ये मैग्नेटिक प्रोटोकॉल आई टू सी के तहत बताया आपको। आई टू सी ये दो सप्लाई, आई टू की सप्लाई दोस्तों इसको बोलते हैं इंटर इंटीग्रेटेड सर्किट। तो ये आई टू की सप्लाई एक प्रोटोकॉल है। जैसे इससे पहले मैंने बताया एस पी आई, मीसो मोसी, अब बताया मैंने I to C S D S C L. ये दो बहुत मेन प्रोटोकॉल हैं जो हमारे फ़ोन में वर्क करते हैं। हमारे फ़ोन में टच भी इसी तरह से वर्क करता है, सारे सेंसर्स इसी तरीके से इसी प्रोटोकॉल के थ्रू वर्क करते हैं। ये सब कुछ आप देखेंगे asiaTelecom के चैनल पे, और भी बहुत से वीडियो डले हैं, उसको जाइए देखिए और क्लासेस जरूर ज्वाइन कीजिए। वॉच लाइव अस। अगर आप देखना चाहते हैं देवरत्न अग्रवाल को डेली पढ़ाते हुए, सो भाई दोपहर 12 बजे के बाद 5 बजे के बीच में देख लो। बाकी आप देखना चाहते हैं प्रैक्टिकल वही चीज़ तो 5 के बाद में देख लो 10 बजे तक, और सुबह देख लो 8 से 12 बजे तक। So thank you very much. कैसा लगा वीडियो को कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत हद तक इस बार बताने की कोशिश, कुछ नया देने की कोशिश की है। इस बार मैं अपनी लैब में बैठा हूँ, हमारी क्लासेस अभी चालू होने वाली हैं, 2 दिन बाद हमारी पहली क्लास होगी। और अभी बज रहे हैं रात के 11:30। मैं यहाँ पर दिखाना भी चाहता हूँ, थोड़ा यहाँ पर जूम करके दिखाइए।
तो देखिए, आपके लिए रात में बैठ के सप्लाई बनाई जा रही है पर्सनल लैब में, कुछ देने के लिए, मेहनत करने के लिए, मेहनत की है तो भाई एक मेहनत आप भी कर दो, लाइक ज़रूर कर दो और इस वीडियो को शेयर करो। Thank you very much.